Hello everyone, welcome to my YouTube channel summyranjeet rasoi vlogs। आज हम लोग चने दाल की रोटी बनाएंगे, दाल वाली रोटी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। चना दाल ले लीजिए, उसको अच्छे से धो लीजिए। प्रेशर कुकर में दो सीटी लगा लेंगे। दो सीटी होने के बाद उसे निकाल लेना है और पाँच मिनट तक पानी को गरने देना है। इसके बाद मिक्सर में डालकर उसको ग्राइंड कर लेना है। ज़्यादा में ही नहीं दर करना है, बस दरदरा होने तक इसे थोड़ा सा बस ग्राइंड कर लें और निकाल लें। इसके बाद इसको फ्राई करने के लिए थोड़ा ऑयल डालें, मिर्ची डालें, लहसुन अदरक का पेस्ट डालें और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर मन हो तो डाल दें और थोड़ा सा धनिया पाउडर। और उसके बाद चना जो ग्राइंड करके रखे हैं उसको फ्राई कर लें। बस पाँच मिनट तक कच्चापन दूर होने के लिए फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं फ्राई करना है इसे। उसके बाद नमक ऐड कर लें और बस एक मिनट फ्राई करें और इसे निकाल के रख लें। इस तरह से देखिए फ्राई हो चुका है, इसे निकाल लीजिए। मैं आटा गूंद के रखी थी, जैसे रोटी बनाते हैं वैसे ही आटा गूंदना है। आटा गूंद के रखा हुआ था। अब इस तरह से डो लेना है और इसे बस दो चम्मच डालकर डो में और इस तरह से डो बना लेना है। मैं इस तरह से सारा डो बना के रख ले रही हूँ। इसके बाद बनाना स्टार्ट करेंगे। ऐसे डो बना के रख लेने से आसान होता है बनाने में, जल्दी से बन जाता है, नहीं तो ऐसे बहुत टाइम लगता है बनाने में इसे। तो मैं पहले सारा डो बना के रख लूँगी। तो मेरा डो बनकर रेडी है, सारे डो देख सकते हैं। अब हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको रोटी जैसे बेलते हैं, सिंपल है, वैसे ही बस बेलना है और रोटी जैसे सेकते हैं वैसे ही सेक लेना है। इसमें कोई अलग ट्रिक नहीं है या अलग कोई तरीका नहीं है, जैसे रोटी बनाते हैं वैसे ही बस बनाना है। तो इस तरह से मैं देखिए सारा रोटी बना के रेडी कर ली। देख सकते हैं ये खाने में टेस्टी लगता है। इसके साथ कुछ मीठा बना ले तो ज़्यादा अच्छा रहता है। इस तरह से घी लगा ले रही हूँ मैं और मेरा रोटी बनकर रेडी है Dal puri. इसे आप बेल के भी बना सकते हैं, नहीं तो अगर छान के आपको अच्छा लगता है तला हुआ तो आप इसे तल भी सकते हैं घी या रिफाइन में। तो देखिए मेरा रोटी बनकर रेडी है। तो इस तरह से आप भी बनाइए और इंजॉय कीजिए Dal puri.
अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you for watching. Bye bye.